मुझफर नगर से बाड़ी खबर दो निर्दलिये प्रत्याशी बीजेपी में शामिल बाड़ी खबर आपको बता रहे हैं मुझफर नगर से दो निर्दलिये प्रत्याशी बीजेपी में शामिल प्रत्याशी प्रतीप और रविंदर बीजेपी में शामिल हो गया है मुख्य मंत्री ने दोनों प्रत्याशियों को पहना आया है पटका खौदpersonalी में S.M. योगी की अधिक्षिता में हुए शामिल बड़ी कबर आप तक बचा रहे हैं मुख्य मंत्री ने दोनों प्रत्याशियों को पटका पहना कर अपने पाटी में शामिल किया है 2013 दंगे में मारे गए गौरों के पिता है रविंदर सिंग, खतौली विधान सभा सीट पार उपचुना होना है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं, दो निर्दलिय प्रत्याशी बीजेपी में शामिल हुए है मुख्य मंत्री ने दोनों प्रत्याशीों को पठका पेनाकार बीजेपी में शामिल किया है बड़ी कबर आप तक पहुचा रहे हैं, मुजफर नगर से दो निर्दलिय प्रत्याशी बीजेपी में शामिल हुए है प्रत्याशी प्रदीप और रविंदर बीजेपी में शामिल हुए हैं। इसे तो बीजेपी के लिए अच्छी बात है। और लगातार जिस तरीके से आज निर्जेवे प्रत्याशी जो वुख्यमंत्री के आगमंद पर यहां पर मंद से जो उन्होंने अपना समर्थन दिया बाजपा को वो एक बड़ी बात है। पंकर जी, 2013 दंगे में मारे गए गौरव की पिता है रविंदर सिंग। तो बीजेपी में शामिल हो गए हैं तो वो जो दंगा है उस टाइम के जो भी यादे हैं और बहुत सेंसेटिव वो समय का टॉपिक था, अब वो बीजेपी में शामिल हुए हैं तो क्या वो भी एक विशय बहुत बड़ा मुद्दा बन सकता है। जी बिलकुल लक्षमी जीस तरीके से मुख्य मंत्री ने 2013 कवालकांड को बार-बार याद दिलाए है जनता को और उन्हें ये भी कहा कि विक्रम सैली की जदास्ता गई है वह शी कारण गई है और उन्हें ये वी कहा था, और सचिन की जीस तरीके से खूर्टा से हत्या पर आज इस तरीके समर्था रविंद्र ने अहम दिया है तो यह बहुत बड़ी बात है और आने वाले समय में यह जो है कवाल करन्ड बाजपा की जीद के लिए बड़ी बड़ी बात हो जी ता लक्षमी पंगर बहुत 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 शूक्रिये आपका खाबर पर जुरने के के लिए विशे जान काई देने के लिए.